स्तोत्र बानबे में उसके वाकिय 13 और 14 में हम पढ़ते हैं प्रभु का वचन कहता है कि वे लोग प्रभु के मंदर में रोपे गए हैं और वे प्रभु के प्रांगण में फलते फूलते हैं अगरेजी में उसका अनवाद है प्लांटेड इन दा हाउस दे लोड दे शल फ्लरिश इन दे कोड़ सबाग गौड यानि प्रभु के मंदर में रोपे हुए वे लोग और वे प्रभु के प्रांगण में फलते फूलते हैं यानि जिनकी जड़ें प्रभु के मंदर में हैं व हमारे जीवन में सफलता के लिए प्रार्थना एक महतपून बात है मैंने ऐसे लोगों को देखा है जो अपने जीवन में परिशम भी करते हैं लेकिन साथ साथ प्रभु को लेके चलते हैं प्रभु के साथ जोड़े रहते हैं मैंने देखा उनके जीवन में सफलता पर सफल होती है तीसरी बात है प्रभु के आज्याओं का पालन करना प्रभु के आदेशों के अनुसार जीवन जीना हमें विदी वरंगरंध की अध्याए 28 में उसके वाकिय एक से लेकर प्रभु के अनग्रहों के बारे में पढ़ने को मिलता है जो उन लोगों को दिया जाता है जो प्रभु के आदेशों का पालन करते है तो विदी वरंगरंध की अध्याए 28 में उसके वाकिय एक से मिस्परकार पढ़ते हैं प्रभु कहते हैं यदि तुम प्रभु अपने इश्वर की वानी पर ध्यान दोगे और उन सब आदेशों का पालन करोगे जिने मैं आज तुमक तुम्हारा साथ देते रहेंगे क्या क्या वर्दान है नगर में तुम्हारा कल्यान होगा और देहात में तुम्हारा कल्यान होगा तुम्हारी संतान तुम्हारी भूमे के उपज तुम्हारे पशुधन तुम्हारी गाएं और भेड़ बकरियों के बच्चों को आश्रवात तुम्हारी टोकरी और आटा गूंथने के पातर को आशिरवात प्राप्त होगा घर आने पर और घर से बाहर जाने पर दोनों समय तुम्हें आशिरवात प्राप्त होगा तो जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए तीसरी बात यह है कि हम प्रभू के आदेशों का पालन करें इस दुनिया में बहुत सारे लोग सफलता प्राप्त करने के लिए जल्दी जल्दी सफलता प्राप्त करने के लिए जल्दी जल्दी धन बटोरने के लिए नकल करते हैं पिबिन प्रकार के गलत तरीकों को अपनाते हैं सफलता हसिल करने के लिए लेकिन प्रभू का वच्छन कहता है कि सफलता उन्हें प्राप्त होती है सच्ची और शाशुत सफलता उन्हें प्राप्त होती है जो प्रभू के आदेशों के अनुसार जीवन जीते है हमें लूकस के सुसमाचार के अध्याय पांच में पढ़ने को मिलता है कि रात भर मचली पकड़ने के लिए प्रयास करने पर भी पेत्रूस और अन्य लोगों ने एक भी मचली नहीं पकड़ी हालाकि वे पेशे से प्रभू येसु के आदेश का पालन करने से उन्होंने इतनी सारी मचलीय पकड़ी ना केवल अपने नाओ बलकि अपने मित्रों के नाओं को भर दिया प्रभू के आदेशों का पालन करने से प्रभू हमें सफलता प्रदान करते हैं आपको उत्पत्ति ग्रंद के अध्याय में से एक यूसफ जिसको याकुब बहुत प्यार करते थे लेकिन उसके भाई लोग उससे इरश्या करते हैं और उन्होंने यूसफ को पकड़ कर मिस्र जाने वाले व्यापारियों के हाथों में बेज दिया और व्यापारी उसको मिस्र देश ले जाते हैं आगे आप पूरे वितांत में बहुत सुंदर मरमस परशी बातें सुनते हैं अध्याई 29 में आप पढ़ेंगे कि यूसफ पोटिफर के घर पे पहुंच जाते हैं और वहां पर पोटिफर की पतनी यूसफ के साथ गलत विहार करना चाहती थी उसके साथ संसरग करना चाहती थी क्योंकि यूसफ जवान था देखने में सुन्दर था लेकिन यूसफ प्रभू के आदेशों का पालन करते हैं वे उससे भाग जाता है पोटिफर की पतनी यूसफ के बाहिवस्तर को ले लेती है और अपने पती से कहती है कि यह लड़का मेरे साथ वे बिचार करना चाह रहा था मैंने उसके कपड़ी को ले लिया है यह देखिए और यूसफ बंदी ग्रह में डलवा दिया जाता है वहाँ पर भी प्रभू उसको साथ देता है वचना में बताता है कि प्रभू उसके साथ था इसलिए उसको जीवन में सफलता मिलती गई पूरे अध्याय में बार बार आपको पढ़ सफलता का एक रहस्या है प्रभू के आदेश का पालन करना